क्रेनियल नर्फ्स बारा तरीके की होती है तो इसे बारा तरीके की होती है और इसके अलग-अलग फंक्शन होते है सबके तो इसे याद करना बड़ा वह होता है मुश्किल होता है तो तो इसमें बताता हूं कि मैं कैसे कर सकते हैं सानी से तो बारा नर्फ होती है क्रेनियल की तो कुछ ऐसे लिख सकते है ओ ओ ओ तीन बार ओ और फिर ओ के बाद ती फिर टी ओ हम एम टॉम कह सकते हैं टी ओ डबल एम और फिर ए एफ के बाद ए जी वी और आखरी में अच तो जो होता है इसे कहते हैं हम तो जो होता है से हम गयते हैं ओल फेक्टरी और जो होता है इसे कहते हैं हम ओप्टीक स्टीश और कहते हैं हम और फेक्टरी ओप्टिक और इसे आभी रुख जाए है ट्रोक्लियर इसे ट्रोक्लियर कहते हैं ट्रोक्लियर इसे ट्राइजैमिनल ट्राइजैमिनल ओको ओबलागेटरी और एमको मैक्सिलरी और तूसरे एमको मैंडिबुलर और एको कहते हैं हम ओडिकल्स एफ को फेशियल है और एको कहते हैं हम ओडिटरी जी को ग्लोसो ग्लोसो फेरेंजियल वी को इन जी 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 स्पाइनल एक्स ये ऐस है ये वी निया है ऐस है स्पाइनल एक्सेसरी नर्फ्स राच को हाइपोग्लाइसल एसे कुछ कहते हैं है ते ओ ओ ओ तो यसे फोर्मले से यागात करें तो जल्दी हो जाएगा अब इसके फॉंक्शन का होते है इनके पहल लोकेशन देखते है लोकेशन अल्फेक्टरी इसकी होती है अब जाएगा